हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब अंग्रेजों से आजादी दिलाने के लिए जब बापु ने संघर्ष करना शुरू किया था तो कभी कलपना भी नहीं करी होगी कि आजादी के 74 साल बाद भी बेटियां अपने ही देश में असुरक्षि ही होगी उस हालात को देखते हुए जहापर बेटियों का हर दूसरे दिन हर रोज बलाकार हो रहा है हर रोज बेटियां जो है उनको असुरक्षा का सामना करना पड़ रहा है इसी गुस्से के चलते लोग जो है वो बाल में है और दिली के जंतरमंतर की तस्वीरा आप लगातार जो पॉलिटीशन जा रहे हैं अलग-अलग संगठन के लोग वो भी आपर जुड़ते जा रहे हैं और मांग जो है वह थ्रस मसले पर है अब इस अब इस अब इस अब इस आपकी मांग है यह अब आपको पढ़कर ना देते हैं योगी सरकार का कोशासन खुले दरेंदों ने किया है और होस्मे ओडि सरकार मुर्दावार कर देंगे दरेंदों ने किया शिकार फुलिस ने लाज जिलाई निकम में आई योगी सरकार यहाँ पर लगी एक रखती कह रहे हैं दूसरी दक्ति हैं आप देखे आपन लिखा हुआ है बेटी बचाओ वासन द बेटी बचाओ दरसल एक वार्निंग थी कहना है अपर एक तक्ति का और कितनी बेटियों की भली चड़ेगी सरकार आखिर कप जागेगी तो इस तरह कि कई सारे जो स्लोगन्स है उस्लोगन्स की पाद लोग प्रदर्शन कर रहे हैं और लगातार मांग कर रहे हैं पर उसा लगातार लड़कियों के विरॉध महिलाओं के लिएस अरлив उतने सारे बलाकार केमसले बढ़ते जा रहे हैं मामले बढ़ते जा रहे हैं उन पर किसी जर्ए से कंट्रोल हू सके उन पर किसी तरे से रौफ्टाम लगाई जा सके और जो गुसा है इस गुस से ने कोरोना वाइरस महामारी को विचाथ पर रख दिया है क्योंकि बारी बरकम भीड जोग है वह जटा मंतर को जुड़ी हुई है और कोई डर नहीं है लोगों को कोरोना वाइरस का पुलिस योगी करता है अच्छा यह बताए है आपने मास्क क्यों नीचे कर लिया है माक्स इसने नीचे करा है कि हम जो और तेज अवात बुलंद करें क्योंकि यह सरकार अंधी गुंगी बेरी है निकम्मी है यह बिल्कुल सिस्टोमेटिक नहीं चड़ रही है यह अत्याचार कर रही है और यह हमारी दलित भेहन के साथ जो अत्याचार हुआ इसको कोई भी बर जो लगातार बाजपा के राज में यूपी में दलितों पर अत्याचार हो रहा है हम उसके लिए वाज उठाना है और हम योगी को बदा देना चाहते हैं कि एट से इट बजा रखते हैं अगर हमारी बैन को नियाए नहीं मिला चारों को फासी से कम और कोई सजा नहीं चाहि रहे हैं बलरामपुर में भी अभी कलें तीस तारीकों घटना दुबारा हो गई है तो हम चाहते हैं कि योगी सरकार इस्तिफा दे और ऐसे हमारी जो देश की बहन बेटिया इनको इनसाफ मिले और यह जो बलतकार के ऐसी सरमना खरकते हैं मैं आप नाम मेरे नाम सोनिया है म दिल्ली से हूं और मैं अनिशा की बहन हूं मैं उसका मैं उसकी साथ जो गलत हुआ है मैं चाहर्त रित जैसा कुछ पोस्मार्टम रिपोर्ट में नी आया है उसके सरीर पे इतनी चोटे आई उसकी जीव काटी गई उसकी गर्दन के अड़ी उसके खुत के बयान हुए इतनी वीडियो वाइरल हो रही है आप देखिए क्या को बलात कर नहीं है योगी सरकार है यह ताना चाहिए और हिटलर जाहिए पूरा परिवार खत्रे में हिटलर देखिए लोगों की जो भीड है पुरी सब्सक्राइब कर आए हैं कई सारे जो लोग है सो सॉलिडारिटी में खुद आए हैं हाँ पर और इतनी भीड में भी शामिल हुए है कोई डर नहीं है लोगों में उसके बावजुद जो अंदर क्रोध है वो ऐसे मसले को लेकर ऐसे मामलों को लेकर कहीं ज़्यादा है लोगों में और लगाता जो मांग है वो इंसाफ की हो रही है और लगाता जो आव सब्सक्राइब कर दो कि और देखा नहीं है पूर नियूस की जो एंकर थी उन्होंने बहुत इम्मत के साथ काम लिया उन्हों को भी रोखा गया और उनके साथ भी बतसलुकी की गई और यह बहुत देश के लिए बहुत बुरा ही बात है और हम जानते हैं कि भेन बेटी की जा तब अगादार इंडिया को जिस तरह से रोका जा रहा है उसको लेकर भी लोगों में बेहत गुसा है जिस तरह से जान का प्रत्वा मिश्रा है उनको हत्रस में अंदर गाउ में गुसने नहीं दिया जा रहा था जो उन्होंने हिम्मत दिखाई उसको लेकर भी लोग जो है वो यहा आपको रखे आगे झांपको को रखे. बुत रखे आपको रखे आे. आपको रखे मचको रखे आपको रखे next ह wnukkan